हेलो बच्चों, मैं Harendra कुशवाहा, आपका Top Education चैनल में स्वागत है। आज हम लोग Bihar Board Class-8 का सेवेंथ Lesson पढ़ेंगे, The Mountain and the Squirrel. Mountain means बच्चों पर्वत या पहाड़, और Squirrel मीन्स गिलहरी, यानी पर्वत और गिलहरी। बच्चों यह एक कविता है जो राल्फ वाल्डो इमर्सन द्वारा लिखी गई है। वर्मर है, What is the squirrel called in your local language? Local means बच्चों क्षेत्रीय और लैंग्वेज मीन्स भाषा, कॉल्ड मीन्स कहा जाता है, यानी आप लोग गिलहरी को अपने क्षेत्रीय भाषा में क्या कहते हैं। What do you notice about its movement? क्या आप इसकी गति पर ध्यान देते हैं, यानी यह कैसे चलती है। Where does the squirrel generally live and what does it eat? Generally means बच्चों साधारणतः, यानी साधारणतः गिलहरी कहाँ रहती है और क्या खाती है। तो बच्चों यह बहुत आसान है, इसे आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके बाद हम लोग का पोयम है The Mountain and the Squirrel had a quarrel. Quarrel means बच्चों झगड़ा, यानी पर्वत और गिलहरी के बीच झगड़ा था। And the former called the latter. Latter means बच्चों बाद में, यानी बाद वाला, और फॉर्मर मीन्स पहले वाला, यानी पहले वाले ने दूसरे वाले से कहा। यानी बच्चों यहाँ पहले वाला माउंटेन है और बाद वाला यहाँ पर गिलहरी है, यानी पर्वत ने गिलहरी से कहा लिटिल प्रिग, यानी तुच्छ जीव। यानी बच्चों पर्वत ने गिलहरी को नीचा दिखाने के लिए उसे तुच्छ जीव कहा। बन रिप्लाइड, बन मीन्स बच्चों होता है घने बालों वाला जीव, यानी यहाँ बन गिलहरी को कहा गया है। बन ने जवाब दिया, यानी गिलहरी ने कहा, you are doubtless very big. Big means बड़ा, वेरी मीन्स बहुत, और डाउटलेस मीन्स निसंदेह, यानी गिलहरी ने कही पर्वत से कि निसंदेह तुम बहुत बड़े हो। But all sort of things and weather. Weather means बच्चों मौसम, थिंग्स मीन्स चीजें, और सॉर्ट मीन्स प्रकार, ऑल मीन्स सभी। लेकिन सभी प्रकार की चीजें और मौसम must be taken in together. Together means एक साथ, टेकन मीन्स लेना, मस्ट मीन्स जरूर चाहिए, यानी एक साथ होना चाहिए। To make up a year, make up means पूरा करने के लिए या बनाने के लिए, यानी एक साल या वर्ष बनाने के लिए। एंड स्फेयर, स्फेयर मीन्स गोला, या यहाँ पर इसका अर्थ होगा दुनिया।
और एक दुनिया बनाने के लिए। यानी बच्चों, गिलहरी पर्वत से कहती है कि एक साल बनाने के लिए जिस तरह दिन, सप्ताह, महीने और मौसम का होना ज़रूरी है, ठीक उसी प्रकार एक दुनिया बनाने के लिए सभी प्रकार की छोटी बड़ी चीज़ों का होना ज़रूरी है। And I think it no disgrace. Disgrace means बच्चों अपमान, थिंक मीन्स सोचना, और मैं सोचती हूँ कि इसमें अपमान की कोई बात नहीं। To occupy my place, place means जगह और ऑक्यूपाई मीन्स धारण करना, अपनी जगह धारण करने में। यानी गिलहरी कहती है कि मैं अपने जगह जैसी भी हूँ, इसमें मेरे लिए कोई अपमान की बात नहीं है। If I am not so large as you, you are not so small as I, and not half so spry. Spry means बच्चों फुर्तीला, लार्ज मीन्स विशाल। यानी गिलहरी कहती है कि मैं तुम्हारे जैसा, यानी गिलहरी कहती है पर्वत से कि यदि मैं तुम्हारे जैसा विशाल नहीं हूँ तो तुम भी मेरे जैसे छोटे नहीं हो, और मैं जितनी फुर्तीली हूँ उसके आधे भी तुम फुर्तीले नहीं हो। I will not deny you make a very pretty squirrel track. Track means बच्चों रास्ता, प्रिटी मीन्स सुंदर, मेक मीन्स बनाना, डिनाई मीन्स इनकार करना, और ये आई और विल का शॉर्ट रूप है। यानी बच्चों गिलहरी कहती है मैं इनकार नहीं करूंगी, तुम गिलहरियों के लिए सुंदर रास्ते बनाते हो। Talents differ, all is well and wisely put. यानी टैलेंट मीन्स बच्चों प्रतिभा या दक्षता, डिफर मीन्स अंतर। गिलहरी कहती है बस हम दोनों की प्रतिभा में अंतर है, ऑल is well सब ठीक है और बड़ी बुद्धिमानी से रखी गई है। If I can not carry forest on my back neither can you crack on nut. Nut means सुपारी, क्रैक मीन्स तोड़ना, फॉरेस्ट मीन्स जंगल और कैरी मीन्स ढोना। वह कहती है गिलहरी पर्वत से कि यदि मैं अपने पीठ पर जंगल को नहीं ढो सकती तो तुम भी एक सुपारी को नहीं तोड़ सकते हो। यानी बच्चों गिलहरी पर्वत से कहती है कि इस दुनिया में सभी चीज़ें ठीक है, प्रकृति ने सभी छोटी बड़ी चीज़ों को बड़ी बुद्धिमानी से बनाई है। और वह पर्वत से कहती है कि मैं जो काम कर सकती हूँ वह तुम नहीं कर सकते हो। यानी गिलहरी पर्वत से कहती है कि हर वो काम जो मैं कर सकती हूँ तुम नहीं कर सकते हो, और हर वह काम जो तुम कर सकते हो मैं नहीं कर सकती हूँ। इसलिए हम दोनों अपनी अपनी जगह ठीक हैं, न तुम बड़े हो न मैं बड़ी हूँ, क्योंकि हर बड़ी चीज़ें भी छोटी छोटी चीज़ों से ही मिलकर बनी होती हैं।
और बच्चों, इसके नीचे कुछ मीनिंग दिए गए हैं जो आप लोग याद कर लेंगे तो यह कविता आसानी से हिंदी में समझ पाएंगे। तो बच्चों, हम लोगों ने जो यह कविता पढ़ा, वास्तव में यह एक काल्पनिक कविता है और इस कविता के माध्यम से कवि राल्फ वाल्डो इमर्सन हमें यह बताने की कोशिश करते हैं कि यह दुनिया सभी छोटी बड़ी चीज़ों से मिलकर बनी है और सबकी अपनी एक अलग-अलग विशेषता है, इसलिए हमें किसी को भी अपने से छोटा नहीं समझना चाहिए। तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि वे भी पढ़ सकें, और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं आप तक आसानी से पहुंच सके। तो बच्चों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।